Hello guys, welcome to our channel Shiksha Alliance. Shiksha Alliance में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और हम भारतीय संविधान की सीरीज़ के तहत है वो संसद पढ़ रहे थे और अब तक हमने है वो संसद में ज़्यादातर पार्ट है वो कवर कर लिया है और इसके अलावा कुछ प्रस्ताव है वो बाकी रह गए हैं और बजट से संबंधित है विषय पर हम चर्चा करेंगे। और आज के विषय में हम चर्चा करेंगे कि संसद में जो प्रमुख शब्दावली काम में ली जाती है और कार्य प्रक्रिया है वो कैसे चलती है, इसके बारे में हम आज देखेंगे। और इससे पहले हमने है वो विधेयक के बारे में देखा था और सारे विधेयक देख लिए और होपफुली आपको सारे लेक्चर पसंद आ रहे होंगे। और अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं और जिससे भी संबंधित हो। और आज हम देखेंगे कि संसद से संबंधित है प्रमुख शब्दावली और जैसे कि पार्लियामेंट में हम देखते हैं कि कार्रवाई एक निश्चित टाइम के अनुसार होती है, तो वो निश्चित समय कैसे डिसाइड होता है और उसकी प्रक्रिया क्या है, तो उससे संबंधित हम बात करेंगे। और बेसिकली देखा जाए तो जो संसद का है वो सत्र भी होते हैं और उस सत्र के हिसाब से हम देख सकते हैं कि कौन सा है वो शीतकालीन सत्र होता है, बजट सत्र होता है और मानसून सत्र होता है। तो तो सत्र के बारे में देख लेते हैं। तीन सत्र होते हैं। सबसे पहला है संसद के सत्र, यानी संसद के सत्र कितने होते हैं। तो अगर कैलेंडर के अकॉर्डिंग देखे जाओ, सबसे पहले आएगा फेब से मई के बीच में, फेब से मई के बीच में, तो इसको है वो बजट सत्र कहेंगे। ठीक है, फेब से मई के बीच में बजट सत्र आएगा। और उसके बाद में जुलाई से सितंबर, इसको हम कहेंगे मानसून सत्र। और जो सबसे लास्ट में आएगा, जैसे अभी टाइम है उस हिसाब से ये शीतकालीन सत्र का टाइम है, तो नवंबर टू दिसंबर, तो इसको हम बोलेंगे शीतकालीन सत्र, शीतकालीन सत्र। ठीक है, तो ये है वो तीन सत्र होते हैं संसद के, ध्यान रखना है, टाइम पूछ सकते हैं कभी भी। फेब से मई के बीच में होता है बजट सत्र, जुलाई से सितंबर के बीच में होता है मानसून सत्र और नवंबर से दिसंबर के बीच में होता है शीतकालीन सत्र। अब हम देख लेते हैं इसके कुछ पॉइंट। जो दो सेशंस होते हैं उनके बीच में वो सिक्स मंथ से अधिक का है वो टाइम नहीं होना चाहिए। सिक्स मंथ्स यानी उससे ज़्यादा का आप टाइम गैप बीच में नहीं रख सकते। अगर इससे संबंधित आर्टिकल की बात की जाए तो आर्टिकल ध्यान रखना है, आर्टिकल 85। ठीक है, आर्टिकल 85 में होता है कि जो सत्र बुलाना हो या सत्रावसान करना हो या लोक लोकसभा को विघटित करना हो, ये सारे राष्ट्रपति के पास में है। तो इसके तहत वो राष्ट्रपति को सकती है। ठीक है, सत्र बुलाना यानी सत्र आहूत, ठीक है, सत्रावसान और विघटन, ये तीन चीज़ें राष्ट्रपति के लिए ध्यान रखनी है। सत्र आहूत का मतलब होता है सत्र को बुलाना, ठीक है, सत्र बुलाया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। सत्रावसान का मतलब होता है सत्र प्लस अवसान, इसका तोड़ के देखा जाए वर्ड सत्र प्लस अवसान, यानी अवसान का मतलब होता है खत्म करना, तो यानी एक सत्र का समाप्त होना। विघटन का होता है कि पूरी लोकसभा है वो विघटित हो जाती है, लेकिन सत्रावसान में ये होता है कि एक सत्र की समाप्ति होती है, ना कि पूरे लोकसभा की नहीं होती। इसमें होता है कि जो इसको मान सकते हैं तोड़ के सत्र प्लस अवसान, यानी अवसान का मतलब होता है समाप्त होना, तो एक सत्र की समाप्ति होती है उसको सत्रावसान बोला जाएगा। और अगर लोकसभा का विघटन हो, अब ये सारी चीज़ें हैं वो राष्ट्रपति के पास में, लेकिन एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, स्थगन, ये वर्ड भी आता है कि लोकसभा को है कुछ समय के लिए स्थगित कर दिया गया, तो स्थगन का है वो शक्ति है वो लोकसभा अध्यक्ष के पास होती है, ये चीज़ ध्यान रखना है, लोकसभा अध्यक्ष। यहाँ पे है वो ज़्यादातर कन्फ्यूजन इस चीज़ में होता है कि सत्रावसान कौन लोकसभा अध्यक्ष करता है, राष्ट्रपति करता है, स्थगन कौन लोकसभा अध्यक्ष या राष्ट्रपति करता है। तो सत्रावसान होगा राष्ट्रपति और स्थगन से संबंधित जो भी शक्ति है वो लोकसभा अध्यक्ष को दी गई, इस चीज़ का वो ध्यान रखना नहीं। स्थगन से संबंधित जो शक्ति है वो लोकसभा अध्यक्ष को दी गई है, ठीक है, ये चीज़ होती है। और कम से कम मिनिमम है टाइम है वो दो सेशन के बीच में सिक्स मंथ्स, इससे ज़्यादा टाइम है वो नहीं हो सकता, ये मिनिमम टाइम होता है, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं कि आ, कुछ जो प्रक्रिया है, आर्टिकल किस आर्टिकल के तहत है वो, इसको हम ये मान सकते हैं कि जो निर्माण जितना जो संसद की प्रक्रिया वगैरह चलती है, जिस प्रकार से कार्य ऑर्गेनाइज हो सकता होता है कि किस टाइम पे कौन सा क्या करना होता है, जैसे शून्य काल होता है, प्रश्न काल होता है वगैरह, ये सारी चीज़ों का यानी प्रक्रिया और नियम संबंधित जितने भी उल्लेख किए वो है आर्टिकल 118 प्रक्रिया एवं नियम, प्रक्रिया व नियम। तो प्रक्रिया और नियम है वो आर्टिकल 118 के तहत है वो मेंशन किए गए। और इसके तहत है वो हम लोग देखेंगे कि जो प्रक्रिया में है वो क्या क्या शामिल होता है। शुरू से जो दिन की शुरुआत है वो लोकसभा में किससे होती है और कब तक चलता है, कैसे, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि जो प्रश्नकाल होता है, सबसे पहला है प्रश्नकाल, ठीक है। अब ये प्रश्नकाल होता है जो कि जब बैठक होती है सामान्यतः, और जो प्रथम आवर होता है, प्रथम आवर यानी पहला घंटा होता है जिसमें जिसको प्रश्नकाल बोला जाता है, ठीक है। और अगर इसकी टाइमिंग पूछा जाए तो ये होता है 11 टू 12, ठीक है, 11 A M to 12 P M. तो ये होता है प्रश्नकाल। इसमें ये होता है कि जो भी क्वेश्चन होना है जानकारी के लिए, तो आप जो मंत्रिपरिषद होती है उससे आप कुछ भी क्वेश्चन कर सकते हैं, ठीक है। मंत्रिपरिषद से आप प्रश्न पूछ सकते हैं, ये होता है प्रश्नकाल के टाइम में, और प्रश्न पूछ सकते हैं और उनका जवाब भी दे सकते हैं। हालांकि प्रश्नों का प्रकार है वो अलग अलग हो सकता है, लेकिन सामान्यतः। और अगर सबसे पहले इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखा जाए, सबसे पहले अगर शुरुआत की बात की जाए, 1892 में एक्ट आया था जो कि संवैधानिक विकास या ब्रिटिश कालीन अधिनियम के तहत कह सकते हैं, भारतीय परिषद अधिनियम आया था, वहाँ से है वो इस प्रथा की शुरुआत हुई थी प्रश्न पूछने की। अगर आपको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के तहत अगर पूछ लिया जाए कि प्रश्नकाल के वो history क्या है, तो history ये कि अठारह सौ बारह का भारत परिषद अधिनियम के तहत है वो इसको शुरू किया गया था, नहीं वहाँ से है वो इसकी आधारशिला मान सकते हैं। अब हम देखते हैं कि जो ये प्रश्नकाल होता है उसमें कौन कौन से है वो प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उनके बारे में देखते हैं। तो आ, सब इसमें है वो आ, दो तरह के मुख्य क्वेश्चन है, हालांकि एक और भी है जिसको अल्प सूचना भी कहते हैं। एक होता है स्टार लगवानी, इसको बोलते हैं तारांकित प्रश्न, और एक होता है अतारांकित, ठीक है, एक तारांकित और एक अतारांकित प्रश्न। अब तारांकित प्रश्न में ये होता है कि जो मान लो कोई सदस्य है वो प्रश्न पूछ रहा है, ठीक है, इसको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। तारांकित प्रश्न में ये होता है कि मान लो कोई सदस्य प्रश्न पूछ रहा है तो प्रश्न का तुरंत जवाब, तुरंत जवाब और वो भी मौखिक। ये चीज़ होती है तारांकित प्रश्न में कि प्रश्न का उत्तर है वो तुरंत चाहिए होता है और जवाब है वो मौखिक रूप में है वो दिया जाता है। अगर लिखित रूप में जवाब चाहिए तो फिर वो अतारांकित प्रश्न में चला जाए। अब एक चीज़ ये भी ध्यान रखने की जो तारांकित अतारांकित हालांकि सदस्य वो स्टार और लगा के देते हैं, लेकिन इसका निर्णय है कि ये है कि नहीं है तो वो अध्यक्ष या सभापति द्वारा किया जाता है। ये चीज़ का भी है वो ध्यान रखना, अध्यक्ष या सभापति। हालांकि जो सदस्य होते हैं वो इसके ऊपर बना के देते हैं स्टार वगैरह, लेकिन फिर भी इस चीज़ को है वो ध्यान में रखा जाता है। अब ये इसका ये चीज़ ही ध्यान रखनी है कि प्रश्न को है वो तुरंत जवाब देना होता है और मौखिक जवाब, मौखिक जवाब ना कि लिखित रूप में। लिखित रूप में आपको चाहिए तो फिर वो अतारांकित प्रश्न में है वो चला जाएगा। दूसरा है अतारांकित।
प्रश्न। इसमें ये होता है कि जवाब है वो तुरंत नहीं चाहिए, लिखित जवाब, लिखित लिखित जवाब दिया जाता है। तो इसमें है वो तुरंत नहीं चाहिए होता है, तुरंत नहीं, लिखित जवाब चाहिए होता है। इसके लिए इसको है वो अतारांकित है वो प्रश्नों की श्रेणी में है रखा जाता है। और जैसे कि कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, मान लो आज पूछ लिया गया तो कल है वो इस चीज़ का है वो आंसर लिखित रूप में और बोल के भी है वो मंत्री द्वारा इसका है वो प्रत्यक्ष रूप से जवाब दिया जाएगा। ये तो दो तरह के क्वेश्चन हो गए, तारांकित और अतारांकित। एक क्वेश्चन इसमें अल्प सूचना वाला भी आता है, जैसे कि उसके लिए है वो परमिशन लेके है वो पूछना पड़ता है, अल्प सूचना प्रश्न। तो इन इनका भी है वो ध्यान रखना, अगर टोटल टाइप पूछे तो, तो है, और मुख्य रूप से है वो तारांकित और अतारांकित प्रश्न ही पूछे जाते हैं, ये चीज़ का है वो ध्यान रखना है। तो और उसके अलावा है वो अन्य प्रश्नों के हिसाब से अगर ऐसे डिवीज़न किया जाए तो एक मुख्य डिवीज़न होगा वो होगा गैर सरकारी सदस्यों द्वारा जो प्रश्न यानी जो मंत्रियों के अलावा है पूछा जाता है, गैर सरकारी सदस्य यानी सांसदों द्वारा जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी है वो इसमें काउंट किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में है आधे घंटे की चर्चा होती है, ठीक है। हालांकि ये लास्ट का पॉइंट है बट अभी यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। आधे घंटे की चर्चा, ये मान लो सेशन एंड होना है, उनके आधा घंटा पहले वो इसको लिख देते हैं, सेशन के खत्म होने से आधा घंटा पहले, आधा घंटा पहले इस पे है वो डिस्कशन किया जाता है। और जिसमें कि विभिन्न टाइप के आप क्वेश्चन रख सकते हैं, उस पर है वो चर्चा की जाती है। और इसके लिए एक समय सीमा होती है कि आपको तीन दिन पहले है वो परमिशन लेनी पड़ेगी, तीन दिन पहले वो परमिशन ली जाती है। और इसमें है वो राज्यसभा में तो कोई इससे संबंधित है वो दिन डिसाइड नहीं होता, राज्यसभा में है वो आ, किसी भी दिन लाया जा सकता है। लेकिन लोकसभा की बात की जाए तो इसमें है वो सोमवार, ठीक है, सोमवार, बुधवार और शुक्रवार, यानी एक दिन छोड़कर एक दिन, यानी इन तीन दिन में आप इस पे संबंधित है वो चर्चा कर सकते हैं। तो ये है वो इससे संबंधित चर्चा होती है इसमें, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम शून्यकाल।
सबसे पहले तो इस पे है वो स्टार मार्क लगा दिए। सबसे ज़्यादातर क्वेश्चन यही पूछा जाता है, भारतीय देन है ये, ठीक है, यानी भारत द्वारा संसदीय व्यवस्था में ये देन है, शून्यकाल की देन है वो भारतीय द्वारा दी गई है। और ये सेशन है वो बारह बजे आरंभ होता है, इसीलिए इसको है वो नाम है वो शून्यकाल दिया गया। और ये जस्ट प्रश्नकाल के तुरंत बाद, यानी प्रश्नकाल हमने देखा था कि ग्यारह से बारह के बीच में होता है, उसके जस्ट बाद है वो बारह बजे है वो शून्यकाल स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। इसमें ये है कि आपने कोई भी सूचना नहीं दी है, बगैर सूचना के आप कोई भी मुद्दा है वो उठा सकते हैं, कोई भी मुद्दा उठा सकते हैं, यानी सार्वजनिक से संबंधित कोई भी मुद्दा उठा सकते हैं बगैर सूचना दिए, बिना सूचना के। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, बिना सूचना के कोई भी सार्वजनिक संबंधित मुद्दा उठा सकते हैं। और इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण ध्यान रखना है कि जो शून्यकाल है वो भारत की देन है, पहले कहीं संसदीय व्यवस्था में इससे संबंधित है कोई उल्लेख है वो नहीं किया गया। और अगर मान लो ये पूछा जाए कि कब स्टार्ट हुई है, तो स्टार्ट का भी ध्यान रखना 1962 से है वो ये परंपरा स्टार्ट हुई है, 1962 से, ठीक है। उसके बाद में हम देखते हैं एक आती है अल्पकाल चर्चा। अल्पकाल की चर्चा नहीं, थोड़े समय के लिए, और ये किसी महत्व के यानी लोक महत्व के विषय होते हैं उस पर है वो गैर सरकारी सदस्य, गैर सरकारी सदस्य द्वारा लाया जाता है, गैर सरकारी सदस्य द्वारा इस पे है वो चर्चा के लिए। और ये वैसे तो इसका दिन भी डिसाइड होता है मंगलवार और गुरुवार, मंगलवार और गुरुवार ये दोनों दिन है वो डिसाइड होते हैं इस चर्चा के लिए, ठीक है। और बाकी दिन ये चर्चा होती नहीं है। और इसके अगर प्रारंभ की बात की जाए तो ये भी जैसे शून्यकाल उन्नीस सौ बासठ में होता तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरपन में हुई है, ठीक है। इसकी शुरुआत है उन्नीस सौ तिरपन में हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ है कि अल्पकालीन चर्चा के संबंधित है वो ये चीज़ है। तो हमने प्रमुख प्रमुख है देख लिया था। सबसे पहले हमने वो बात की थी कि सत्र है वो सत्र कितने प्रकार के होते हैं, तो तीन सत्र होते हैं। और बजट सत्र हो गया, ठीक है, मानसून और शीतकालीन सत्र। इनसे संबंधित है क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सा सत्र कब से कब तक है, कौन सा कब से कब तक है, फेब, जुलाई, सितंबर, नवंबर, जितना भी ये चीज़ है इसमें है वो पूछा जाएगा। तो यही क्वेश्चन बनने की यहाँ से संभावना बनती है। और उसके अलावा हम कुछ फैक्ट्स देख लेते हैं जो कि संसद से संबंधित हैं। तो सबसे पहले है वो देखेंगे कि अभी है वो सत्रहवीं लोकसभा चल रही है, सत्रहवीं लोकसभा, ठीक है। और इसमें है वो जो महिला सांसद है वो कितने हैं, तो महिला सांसद है वो एटी सेवेंटी एट है, वो महिला सांसद है, इस चीज़ का है वो ध्यान रखना। सबसे पहले महिलाओं से संबंधित इस पे वो देख लेते हैं। और उसके बाद में है वो लोकसभा अध्यक्ष है वो अब तक कितनी महिलाएं लोकसभा अध्यक्ष बनी हैं, लोकसभा अध्यक्ष, और वो भी महिलाएं, ठीक है। तो महिला में सबसे पहले बात करेंगे तो सुमित्रा महाजन, सुमित्रा महाजन, और दूसरे कौन है, मीरा कुमार, मीरा कुमार। तो इन दोनों का है ध्यान रखना है। लोकसभा अध्यक्ष जो कि महिलाएं बनी थी, मीरा कुमार और सुमित्रा महाजन। उसके साथ साथ में एक जगह यहाँ थोड़ा सा यही डिस्कस कर लेते हैं। राज्यसभा में है वो जो उपसभापति है उसके पद पर भी है वो दो महिलाएं रही है, उनका भी देख लेते हैं। उनमें पहला नाम है नजमा हेपतुल्ला, नजमा हेपतुल्ला, और दूसरा नाम इसमें हो गया वायलेट अल्वा, वायलेट अल्वा। ये दो महिलाएं हैं जो कि उपसभापति में उपसभापति भी रही है, ठीक है। और अगर सभापति की बात की जाए तो अब तक कोई महिला उपसभापति है वो सॉरी सभापति नहीं रही, उपसभापति ये दो है। और उसके बाद में बात की जाए तो एकमात्र जो लोकसभा अध्यक्ष थे वो राष्ट्रपति बने थे, यानी अध्यक्ष से वो राष्ट्रपति, तो यहाँ पे होगा रेड्डी, यानी एन एस रेड्डी, ठीक है। और एकमात्र जो अध्यक्ष थे, ठीक है, और अध्यक्ष के बाद में है वो न्यायाधीश बने, अध्यक्ष के बाद में न्यायाधीश बने तो हेगड़े, ये है वो न्यायाधीश बने थे। अब है वो प्रथम लोकसभा स्पीकर का तो वैसे सबको पता है मावलंकर थे। और सबसे अगर कार्यकाल अगर सबसे ज़्यादा किस लोकसभा अध्यक्ष का है वो कार्यकाल सबसे ज़्यादा था तो इसका होगा बलराम जाखड़, ठीक है, बलराम जाखड़, ये लगभग दस साल रहे थे, ठीक है। और अध्यक्ष ऐसे कौन से लोकसभा अध्यक्ष जो पद पर रहते हुए उनकी है वो मृत्यु हो गई थी, तो इसमें है वो पद पर मृत्यु, पद पर रहते हुए मृत्यु, तो इसका भी ध्यान रखना। पहला नाम इसमें आएगा मावलंकर, ठीक है, जी बी मावलंकर हैं बाल योगी।
ये है दो फैक्ट, ठीक है, तो इसमें है वो ध्यान रखना। अब हम देख लेते हैं कि जो राज्यसभा में है वो अभी जो मनोनीत फीमेल कैंडिडेट कौन सी है, तो मनोनीत सदस्यों में देख लेते हैं, मनोनीत महिलाएं किसमें, राज्यसभा में, ठीक है। तो आ, सबसे पहले बात करेंगे एमसी एमसी मैरी कॉम, ठीक है, ये फर्स्ट। सेकंड इसमें सोनल मानसिंह, सोनल मानसिंह, ठीक है। और थर्ड की बात करें तो रूपा गांगुली। ये है वो तीन मनोनीत महिलाएं राज्यसभा में, क्योंकि राष्ट्रपति द्वारा है वो जो मनोनयन किया जाता है उसके तहत, ठीक है। और ये हमने देखी थी कुछ संसद से संबंधित शब्दावलियाँ और संसद संबंधित कुछ प्रमुख तथ्य। और होपफुली आपको लेक्चर पसंद आया होगा। और प्लीज़ do like से सब्सक्राइब और यूट्यूब चैनल Shiksha Alliance. और आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, Facebook Page पे फॉलो कर सकते हैं और Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.